बिहार में चुनावी समर का वक्त है और ऐसे माहौल में आरजेडी को बड़ा जटका लगा है उसके पांच MLC जेडियों में शामिल हो गए हैं इनका कहना है कि वो मुखेमंतरी नितीश कुमार की नीतियों से प्रभावित होकर उनके साथ जा रहे हैं इन पांचों MLC के आएगी शेहमात मंगल को आरजेडी का अमंगल बिहार की राजनिती में मंगलवार का दिन जहां आरजेडी के लिए मंगलकारी रहा तो यही मंगलवार जेडियों के लिए मंगलकारी साबित हुआ दरसल विधान सवा चुनाव से पहले आरजेडी को बड़ा जटका लगा ह और उसके पांच MLC ने पार्टी का दामन छोड़ दिया और मुख्यमंत्री नितीश कुमार पर अपना भरोसा जताते हुए जेडियों में शामिल हुए MLC रणविजय सिंग, दिलिप राय, कमरालम, संजय प्रसाद और राधा चरन सेठ ने विधान परिशत के सभापती को जेडियों में सामिल होने की चिठ्थी सौपी वहें विधान परिशत के कारिकारी सभापती, अब धेश कुमार सिंग ने अलग गुट को मानेता भी दे दी इसके बाद इन सभी ने मुख्यमंत्री नितीश कुमार से मुलाकात की और अपने गुट का विले जेडियों में कर दिया विधान सभा के चुनाओं में तो आइसे भी पता है आपको कि क्या होना है, सुप्रा साफ होना है रगुबन स्भावू जैसे विक्तित को उनके जैसे विक्तिकों भी आर जेडिक के नितृत उने अफमानित करने का काम किया और उनको अफमान, कोई भी स्वाभिमानी आदमी इस तरह के अफमान को बदास नहीं कर सो जेडियों में शामिल कमर आलम की गिंति आर जेडि के कददावर नेताओं में होती है और उन्हें लालु प्रसाद का करीबी भी माना जाता रहा है दिलिप राय की गिंती भी लालु प्रसाद के परिवार के करीबियों में होती है संजे प्रसाद पहले से ही आर जेडि से नाराज चल रहे थे और उन्होंने लोगसबा चुनाओं में खुल कर ललन सिंग का साथ दिया था कोई उफड मिला नहीं मिला कुछ भीन मिल नहीं मिल रहे मारघ है यहां पर आएक तरी है रूप कि आप लोग देखेंगा ना स्वासन मिलेगा तो जदिव का जो हम लोग सद्यत्ता लिये हैं नितिस सिधान अच्छा लगा नितिस जी के विचार से और विकास से हम लोग सामत हुए इसलिए जदिव का दामन थाम लिए वहीं आरजेरी की माने तो उन्हें तूट की भनक पहले से ही लग गई थी और रूठों को मनाने की कोशिस भी हुई लेकिन बात नहीं बनी इसके बावजूत पार्टी में तूट से आरजेरी आलाकावान सक्ते में दिखा आरजेरी के प्रदेश अध्यक्ष जगदानन सिंग रावडी आवास पहुँचे और पुरों मुख्यमंत्री रावडी देवी और विपक्ष के नेताब तेजस्वी आदव के साथ बैठक कर हालात की समिक्षा की इस बीच आरजेरी का दावा है कि जेरी उने उनके पाँच एमलसी तोड़े हैं तो वो पचास तोड़कर बदला पूरा कर लेंगे अगर ये पाँच ले जाएंगे हम इनका पचास तोड़ेंगे किधर आरजेडी के दावे पर जेडियों के और से भी जवाब दिया गया और कहा गया कि अभी सिर्फ शुरुवात है यह सिलसिला लोकसभा चुनाव तक जारी रहेगा अब दल तूटा या दिल तूट गया आपके पाटी के विधान पारशद ने आपके नेत्रित के खिलाफ मुक्ति पत्र पर हस्ताक्षर किया है जनता तो पहले ही मुक्ति पत्र पर हस्ताक्षर कर चुकी है खुद तेजस्वी जी का ही जब भविस नहीं है और विहार की जनता ने पूरी तरह से मन बना लिया है कि 2010 के आंक्डे को भी एक बाद फिर राज़त को हासिल करने में कठिनाई होगी ये मानस विहार का बन चुका है तो फिर उनको क्या मिलेगा उनके साथियों को क्या मिलेगा पांच मलसी के जीरियों में चले जाने से अब आरचेडी के विधान परिशद में केवल तीन सदस से रह गए हैं इन में पूरो मुख्यमंत्री राबडी देवी भी शामिल है और मुझूदा हालात को देखकर लगता है कि आने वाले दिनों में बिहार के सियासी गलियारों से ऐसे और भी जटकों की खबर सामने आएगी शेलंदर के साथ धीरच जी मीदिया पटना तो बिहार के सियासत का ये बड़ा उलट फेर यहीं तक सिमित नहीं रहा है एक तरफ आरजेडी के 5 MLC ने जेडियू का रूख कर लिया तो दूसरी ओर पार्टी के कदावर और वरिष्ठ नेका रगवश प्रसाद ने भी आरजेडी के सभी पदों से इस्तीफा देकर सब क को हैरान कर दिया किंद्र मंत्री रह चुके रगवश प्रसाद इंदेनों कोरोना पोजेटिव होने के कारण अस्पतार में भरती हैं पतना किरिम्स में भरती हैं का जा रहा है कि रगवश प्रसाद सिंग लोक जन शक्ती पार्टी के पूरु सांसद रामा सिंग को रगवश प्रसाद सिंग समेथ आरजेडी के कई नेता नाराज बताया जा रहे हैं अब कोता हैं कि रामा सिंग कभी लालू प्रसाद यादव और रगवश प्रसाद सिंग के कट्टर विरोधी माने जाते थे और ये वही रामा सिंग हैं जिन्नोंने 2014 के लोग सभा हो तो उसे रगवश प्रसाद सिंग कैसे बरदास्त कर पाते हैं तो आरजेडी के 5 MLC ने जेडियू का दामन था मार तो आरजेडी के में में हड़कंप मच गया बैठकों का दौर भी शुरू हो गया नेताओं की बॉखलाट भी नजर आने लगी अब तेजस्वी यादव क नितीश कुमार जी को हम शुब कामना दें उसकी कोफी जो MLC यहां से वहां गया है उनके भविश को लेकर के हमारी शुब कामना आए है और नितीश कुमार जी ने कंस्टक्टिव काम किया है नितीश कुमार जी ने कंस्टक्टिव काम किया है वो कंस्टक्टिव काम किया है तो अपनी पार्टी में हुए इस बड़े उलट फेर से RGD के प्रदेशा द्रक्षा जगदा नंद सिंग भी सकते में अपनी पार्टी के 5 MLC के जेडियों में शामिल होने से नाराज उन्होंने नितीश कुमार पर हमला बोला जगदा नंद सिंग ने कहा कि नितीश कुमार के पास अपनी कोई पूंजी नहीं है और इसलिए वो राजनितिक लूट पार्ट में लग गए हैं लेकिन बिहार की जनता उन्हें सबक सिखाएगी वहीं उन्होंने रगवंश परसाद की स्तीफे को लेकर कहा कि वो नाराज नहीं है और बहुत जल्द स्वस्थ होकर वापस लोटेंगे मैं लोगों से कह रहा हूँ कि अधि गाउं में सरा की दुकान होगी तो इक्का दुका सरा भी बन ही जाएगा ये जो लोबललाले से देने वाली दुकान है दुकान आरशी पी निफीस कुमार ये जो जमात है समझवादी आंजोलन को धोखा देने वाली ये लोग किसको किसको कहां पर लोबलाले से फशाते हैं फशा लेंगे क्योंकि इनके पास ताकत ही यही है बिचार की ताकत इनके पास शाय नहीं अब घर की बात की चर्चा समाजी गुरूप रहे ये घट न घट चुकी है आपने जो कुछ कहा मैं आपके शामने असपस तुरुप्षे उने लीतियों को बताए आप महागडबंदन के बारे में भी हमारी चर्चा अपने शातियों से होगी महागडबंदन है चुना हम लोग मिलके लड़ने वाले हैं उसमें सभी लोग अपनी तैयारी कर रहे हैं सब अपनी ताकत को बढ़ा रहे हैं और सबों की ताकत समय की तुरुप्षे इनको परास्त करेगी जिसका नाम है धार्वे कुन माजियों का साथ देने वाला नितिश कुबर